मदब्रेश में हुए पोशर आहार घोटाले की जाच अभी शुरू भी नहीं हो पाई है कि अब मिड़े मिल में भश्टाचार का मामरा सामने आया है जहां एक सरकारी स्कूल में मिलने वाले मद्ध्यान भोजन में गरबडी की शिकायत आई है जिसमें उचित मोलिकी दुकान से भेजे गए चावल को बेच कर खराब चावल बच्चों की थाली में परोसने के आरोप लगे हैं खाने में इल्लिया मिल रही है यही नहीं शिकायत करने पर बच्चों को स्कूल से निकालने की धमकी दी जाती है अब सवाल ये भी उठता है कि क्या मध्यान भोजन में कमीशन खोरी हो रही है या मिली भगत के चलते बच्चों का जीवन दाव पर लगा दिया गया है उमर्या से मिड़े मिल में ब्रष्टा चार का मामला सामने आया है बच्चों के मध्यान भोजन के साथ खिलवार किया गया है बता जा रहा है कि मध्यान भोजन में इलिया मिली है मामला मानपुर ब्लाक के चितराओं माध्मिक शाला का है जहां तीन दिनों तक चावल में इलिया पाएं गई जिसकी शिकायत भी बच्चों ने स्कूल प्रबंदन से की है लेकिन मिली भगत के कारण कुछ नहीं हो सका जिसके बद बच्चों ने वीडियो जारी कर पूरी कहानी बयान कर दी बच्चों ने वीडियो में बताया कि जानवरों की तरह स्कूल में भोजन परोसा जाता है शिकायत करने पर स्कूल से निकाल देने की धमकी दी जाती है वीडियो के जारी होते ही सिक्षा विभाग में हरकम मत गया और अब सर्व सिक्षा बियान विभाग के जिम्मेदार जाच कराने की बात कह रहे हैं लेकिन मिली भगत के कारण घटिया इसतर का चावा लाकर छोटे बच्चों को खिलाया जा रहा है। लेकिन मिली भगत कराएंगी. ज sed तक चावा इसतर कि अच्चों को. जोई इंदियास् प्रेमेर्व्यु स्किल्बेस्ट बेस्ट रूणिविस्टिय रभिंधनून टफेड है। आप देख रहे हैं दखल न्यूज